हेलो दोस्तो मैं हूँ अमित और आप देख रहें नौलेजोर तो दोस्तो इसा कि आप सभी को पता है भी चला सर्दियों का मौसम तो इस सर्दियों के मौसम में हम आपके लिए एक लाहे बेहतरीन सा प्रोड़क्ट जो की है रूम हीटर तो दोस्तो यह जो रूम हीटर है जन वर्ड कमपनी का है जो की एक जन पल्स का ब्रांड है तो दोस्तो आप अपने घरों के लिए कोई अच्छा सा रूम हीटर लेना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा देखिए क्योंकि इस वीडियो में हम जानेंगे कि room heater कितने type के होते है और आपको अपने घरों के लिए कौन सा room heater लेना चाहिए तो दोस्तो जेनरली जो room heater होता है वो तीन type का होता है जिसमें पहला इस image में आप देख सकते हैं या एक radiant type room heater होता है दोस्तो इसमें होता क्या है कि halogen की coil होती है जब इसमें supply दिया जाता है तो यह जो coil है glow करते है और इनके पीछे एक लगा होता है reflector जिससे घरों में जो है गर्मी पैदा होती है दोस्तो दूसरा जो room heater होता है वो blower type होता है जैसा कि आप इस image में देख सकते हैं इसमें होता क्या है कि coil के पीछे एक blower या फैन लगा होता है और जब coil में supply दी जाती है तो बाहर की जो भी ठंडी हवा होती है यह जो blower है उसे सक करता है और सक करके यहां से गर्म हवा फेकती है दोस्तो यह जो blower होते हैं पूरे जो घर होते हैं उनमें गर्मी को बनाए रखता है और इस तरीके से जो घर की जो हवा होती है और गर्म हो जाती है दोस्तो तीसरा जो होता है room heater वो होता है oil type oil type में होता क्या है कि ये काफी महंगे होते हैं लेकिन इनकी technology जो होती है थोड़ी अलग होती है इसमें होता क्या है? कि इस तरीके से tank में oil भरा होता है और इसके उपर और नीचे दो oil होते है और जब इनमें supply दी जाती है तो oil heat होते है जिससे oil heat होता है किस type का है, कैसे काम करता है और आपको कहां से और कितने में मिलेगी, क्योंकि ये बहुत ही best heater है, और बहुत ही कम price में आपको इतनी जो facilities वाली heater है, यहाँ पर मिल रही है तो चली इसे फटाफट से unbox करते हैं और इनके सारे खूबियों को समझते हैं दोस्तों आप देख सकते हैं, यह जो room heater है इसकी packing कुछ इस type से है यहाँ पर सबसे पहले जन वोल्ट की branding की गई है, साती साथ दिखाया गया है कि यह जो room heater है, यह 2000 watt का है दोस्तों इसके अलावे, अगर आप यहाँ पर side में देखेंगे, तो यहाँ पर barcode दिया गया है, इस barcode की मदद से, आप अपने इस product की warranty को register कर सकते हैं दोस्तों इहाँ पर इसके कुछ features को बताया गया है, जिसमें दिखाया गया है कि इसमें जो है dual heating setting का option दिया गया है, साती साती इसमें जो fine है, वो noiseless operation इसका है मतलब कि इसके जो पंके हैं आवाज नहीं करेंगे, इसके अलावे यहाँ पर safety tip cover दिया गया है, इस तरीके से आप यहाँ पर safety tip cover को देख सकते हैं, साती सात यहाँ पर जो है, आप इसमें पकड़ने के लिए handle अगरा की भी बेवस्था दी गई है तो दोस्तों चलिए इसे फटा-फट से unbox करते हैं, और देखते हैं इसके अंदर क्या-क्या चीजे दी गई है, और यह जो room heater है, किस प्रकार से काम करता है दोस्तों आप यहाँ पर देखेंगे, इसके अंदर एक manual दिया गया है, जिसमें आप इस चीजों को देख सकते हैं, किस तरीके से इसे use करना है, साथी साथ आप यहाँ पर इसके warranty को claim कर सकते हैं तो इसे हम side में करते हैं और यहाँ पर आप देखेंगे, यह जो room heater है कुछ इस type से देखने में लग रहा है बात करेंगर इसके build quality की तो यह बहुत ही मजबूत plastic से बनाया गया है, जो कि आपको इतने सस्ते rate में बहुत ही अच्छी quality का यह जो room heater देखने को मिल जाएगा दोस्तों अगर बात करेंगर इसके plug और इसके wire की, तो इसके plug और जो wire है इसकी wire की जो length है और करीब 1.5 meter की है यानि कि आपके जो socket है, थोड़े दूरी पर भी हो तब भी आप इसे आसानी से plug-in कर सकते है दोस्तों यहाँ पर देखेंगे तो यह जो safety feature यहाँ पर इसका यह दिया गया है इसे अगर माल लीजिए कि running के समय इसे touch भी करेंगे तो आपके हाथ को जो है गर्म अगरा महसूस नहीं होगा और साथी साथ sock अगरा नहीं लगेंगे क्योंकि इसमें एक protection दिया गया है जो कि इस तरीके से बच्चे अगरा कोई touch भी करता है तो उसको कोई भी sock अगरा लगने का खत्रा नहीं है दोस्तों यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो इसमें तीन चीजे दी गई है एक regulator जो है यहाँ पर इसके अगर आप एक number पे करेंगे तो 1000 watt पे यह चलेगा अगर आप 2 number पे कर देंगे तो 2000 watt पे चलेगा और अगर आप fan mode पे कर देंगे तो only इसका fan चलेगा और यहाँ पर कर देंगे तो यह off हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर साथी साथ इसके fan की speed को कम या जादा करने के लिए यह regulator दिया गया है यहाँ पर एक देखेंगे एक indicator दिया गया है जब इसे आप plug-in करेंगे तो यह indicator yellow color का जलेगा इसे काम करता है और कितने देर में एक room को यह गरम कर सकता है तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर हम इसे plug-in कर दिये हैं जैसे ही आप plug-in करके switch को on करेंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पर पीले color की light जलने लगती है इसका मतलब यह हुआ कि इसमें supply आ चुकी है दोस्तों अब हम यहाँ पर इसके regulator दिया गया है इसे regulate करके speed को बढ़ाते हैं यानि इसे on करते हैं तो आप देख सकते हैं यह चलना सुरू हो गया है और यहाँ पर सामने से गर्म हवा निकलने लगी है तो दोस्तों इस तरीके से आप देख से बहुत ही गर्म हवा निकल रही है और बहुत ही कम समय में यह आपके रूम को गर्म कर देगी तो यहाँ पर यह सामने में इसके safety feature दिया गया है जिसे आप touch भी करेंगे तो कोई भी current वोगर या फिर heat नहीं होता है जिसे आप इसे आसानी से पकड़ के कहीं भी ले जा सकते है तो दोस्तों देख सकते हैं यह जनवोल्ट के तरफ जो भी room heater है बहुत ही ज़्यादा handy है और बहुत ही कम price में इतने ज़्यादा features आपको यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं दोस्तों बात करेंगर इसके कीमत किये तो यह आपको 500-500 रुपे के बीच में Flip Chiata Amazon पे मिल सकते हैं जिसका link मैंने description में दिया है आप जा कर वहाँ से purchase कर सकते हैं और इस ठंडी के मौसा में अपने room को गरम कीजी और इस तरीके से बहुत ही कम price में इतने सारे advanced feature के साथ यह चीज़े आपको देखने को मिल रही है दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे इसे regulate करने, speed को regulate करने का भी दिया गया है साथी साथ आप यहाँ पर इसे बढ़ाया घटा कर 1000W या 2000W या फिर only fan को चलाना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं तो दोस्तों यह चीज़े यहाँ पर आपको देखने को मिल रही है जो कि सिर्फ जन वोल्ट ही आपको दे रहा है इतने कम फीचर, इतने कम प्राइस में इतने सारे फीचर के साथ तो दोस्तों अगर आप इस जो है रूम हीटर को लेना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाए वहाँ पर मैंने लिंक दिया है वहाँ पर आप जाकर इसे पर्चेस कर सकते हैं तो वीडियो कैसे लागा कॉमेंट करके जरूर बताईएगा सो मिलते हैं का अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद